आज बनाएँगे चीज़ी वेज बन, जिसमें सब्जियाँ तो हैं ही और खाने में भी टेस्टी हैं। ये कैसे बनाएँ, चलिए शुरू करते हैं। जिसके लिए 200 ग्राम पनीर छोटे टुकड़ों में काट के ले लिया। एक छोटा टुकड़ा बंद गोभी का जिसको चॉप कर लिया। और इसके साथ ही हमको चाहिए एक मीडियम साइज़ का प्याज जिसको चॉप करके रख लेंगे और साथ ही में लेंगे एक बड़ी शिमला मिर्च जिसको भी चॉप कर लेंगे। इसके साथ ही लिया है एक कटोरी ग्रेटेड चीज़। अब एक बोल लेंगे, इसमें हम पनीर के टुकड़े डाल देंगे। इसमें डालेंगे पत्ता गोभी। इसके साथ ही इसमें डाल देंगे शिमला मिर्च। अब इसमें जाएगा कटा हुआ प्याज। अब इसमें चीज़ डाल देंगे। अब इसमें मसाले ऐड करेंगे, जिसमें काली मिर्च डालेंगे चौथाई चम्मच। अब इसमें जाएगा जीरा भुना हुआ। अब इसमें डालेंगे चाट मसाला आधा चम्मच। अब इसमें ऐड करेंगे दो चम्मच भर के टोमेटो सौस। अब इसमें डालेंगे धनिया मिर्च की हरी चटनी और साथ ही में इसमें डालेंगे नमक स्वाद के अनुसार। अब हमने लाल मिर्च डाल दी है आधा चम्मच। साथ ही में डालेंगे दो चम्मच भर के mayonnaise. अब इन सबको हल्के हाथों से मिक्स कर लेंगे। अब ऊपर से हरा धनिया डाल के इसे एक बार फिर से मिक्स कर लेंगे। अब मैंने दो बन ले लिए हैं। अब मैंने एक बन को चाकू की सहायता से काट के दो हिस्सों में कर लिया है। ये देखिए दो हिस्से हो गए हैं। अब इन दोनों पार्ट्स में हम बटर लगा लेंगे। अब जो सब्जियों का मिक्सचर बनाया था, उसे लेकर बन के एक भाग में रख देंगे और अच्छे से सब्जियों को फैला लेंगे और दूसरे वाले भाग से इसको कवर कर देंगे। ये देखिए मैंने सब्जियों को फैला लिया और दूसरे वाले भाग से इसको कवर कर दिया। ठीक इसी तरीके से दूसरे बन को भी तैयार कर लेंगे। ये दोनों बन तैयार हो गए। चाकू की सहायता से एक बन को चार टुकड़ों में काट लेंगे बीच से।
ठीक इसी तरीके से दूसरे बन को भी काट लेंगे। अब जो मिक्सचर है वो इसके बीच में भर देंगे। ये देखिए दोनों बन में मिक्सचर को भर दिया है। गैस पर पैन चढ़ा के गरम करेंगे और उसमें बटर लगा देंगे। बटर लगाने के बाद तैयार दोनों बन इसमें रख देंगे। अब चम्मच या ब्रश की सहायता से इनके ऊपर घी या बटर लगा देंगे अच्छे से। अब धीमी आंच पर पाँच मिनट के लिए इसको ढककर सिकने देंगे। आप चाहें तो इसे माइक्रोवेव में 180 डिग्री पर सात से आठ मिनट के लिए भी बेक कर सकते हैं। अब इसको हम चेक करते हैं। ये देखिए बनके तैयार हो गए हैं। चलिए इसको निकाल लेते हैं। ये बनके तैयार हो गए हैं चीज़ी वेज बन। इसको आप हरी चटनी या फिर सॉस के साथ भी खा सकते हैं। यकीन मानिए दोनों के साथ खाने में मज़ा आ जाएगा। आप भी इस रेसिपी को बनाइए और बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी।